1857 से भी पहले हमारे तिलक माजी जी ने भागलपूर के कभिशान किलिन लेंड को तीर मार करके मार दिया था, अंग्रेज को. आज ऐसे भीर पुरुष की जन्म जहिंती भी है, जब मेरा आदिवासी समाज मेरे साम्ड बैठाए. आज जो कारकमों की हरतना हुई उसके कारण अब, जाबुआ, रकलाम, खरगोन, धार और आज़ पास के युवाओं को, आदिवासी बच्चों को उच्च सिख्षा के लिए, न गुजरात जाना पड़ेगा, न इंदोर उज्जन के चक्कर काटने पड़ेगे. साथियों, गुजरात में मैंने देखा था, कि आदिवासी पट्टों में, स्कूलों की कमी के कारण, बच्चों को स्कूल जाने के लिए, कई किलोमिटर चलना पड़ता था. मैं मुक्यमंत्री बना, तो इन पट्टों में मैंने स्कूल खुलवाए, मैं आपके बाजू में, यहने पता ही नहीं चलता कि मंत्य प्रदेश है के खुजरात है, यहां के गाउं गाउं जाता था, बिच्चा मांगता था, और गर-गर जाके कहता था, के मिजे बिच्चा में वादा दो, वचन दो, के आप अपनी बेटी को पढ़ाओगे. मैं मुक्यमंत्री था, 13, 14, 15 जून, 44, 45 दिगरी तापमान रहता था, चारो तरब गर्म हवाय चलती थी, तब मैं जाववा के बगल में, ताहूत के जंगलों में, छोटे-छोटे गाउं में जाकरके, बेटियों को उंगली पकड़करके, स्कूल ले जाने कार काम करता था. अब आदिवासी बच्चों के लिए मैं देश भर में, एक लव्य आवासी स्कूल खुलवा रहा हूँ, रेसिडेंशल स्कूल, कॉंग्रेस ले इतने वर्षों में, इतने साल उनको काम करने का आवसर मिला था, सिरफ सो एक लव्य स्कूल खोले थे, वो भी वहाँ जहां उनके बड़े-बड़े बाबु बैटे थे, जबकि भाजपा की सरकार ने, अपने दस साल में ही, इससे चार गुजून गुना जादा, एक लव्य स्कूल खोल दिये हैं, एक भी आदिवासी बच्चा, सिच्छा के अभावों में पीछे रह जाए, ये मोदी को मन्जूर नहीं है, साथियों, हमारा आदिवासी समाज, हजारों वर्सों से, बन संपदा से अपनी रोजी रोटी चलाता है, कॉंग्रेस के समय, आदिवासीों के उस अधिकार पर, कानूनी पहरे लगा दिये गए थे, वन संपदा कानून में बदलाव करके, हमारी सरकार द्वारा, आदिवासी समाज को, वन भूमी से जुड़े अधिकार लोटाए गए है, इतने वर्सों से, आदिवासी परिवारों में, सिकल, सैल, एनीमिया, हर वर्स, सेंकड़ लोगों की जान ले रही थी, केंद्रों और राज्यों में, दोनों जगा, कॉंगरेस ने इतने वर्स सरकार चलाई, लेकिन उन्होंने, अवस समय मृत्यू को प्रात्त होते, जन जातिय युवाओं की बच्चों की चिंता नहीं की, उन्हें पता था, कि भोले भाले आदिवासी लोग, बिमारी के लिए, उनकी सरकार को जिम्मेदार नहीं मानेंगे, ये चुनाव का मुद्दा नहीं होता था, लेकिन साथियों, हमारे लिए वोट नहीं, आपकी जिंदगी माईने रखती है, हमने वोट बेंग के लिए नहीं, आदिवासी समाज के स्वाथ्प के लिए, सीकल, जेल, एनीमिया के खिलाब, अभियान शुरू किया है, ये कॉंग्रेस, और हमारी नियत में फर्क बताता है, ये नियत का फर्क ही है, कि आज हमारा आदिवासी समाज, सम्मान के साथ, विकास की दोड में आगे बढ़ रहा है, ये नियत का ही फर्क है, कि हमने मद्ध प्रदेश को, बीमारू राज्य से, विकास सिल राज्य बना दिया है, साथियो, आज, स्वामित्व योजना के माद्यम से लोगों को, उनकी जमीन के कांग्जाद दिये जा रहे हैं, कुछ देर पहले हाँ भी, एक लाग पचत्तर हजार लोगों को, स्वामित्व अधिकार पत्र दिये गए हैं, यह अधिकार पत्र नहीं, यह आपके जिन्दगी में सुरक्षा पत्र भी है, यह सिक्यूरिटी की गाण्टी का परचा है, वो सुरक्षा पत्रा जिन से हमारे परिवारों को, भूमी विवादों से सुरक्षा मिलती है, वो सुरक्षा पत्रा,